जय श्री कृष्णा। हमारे चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम श्रीठाकुरजीको भोग धरनेके लिए अनसकड़ी विभाग की सामग्री बेसन और मावा के लड्डू सिद्ध करेंगे। ये कोई नियम की सामग्री नहीं है, लेकिन अतकी में हम श्री प्रभु को भोग धर सकते हैं। तो सबसे पहले गैस पर एक पैन या कढ़ाई लेकर उसमें वन थर्ड कप देसी घी लेकर उसे लो फ्लेम पर गर्म करें। घी गुनगुना गर्म हो जाए फिर उसमें एक कप यानी कि डेढ़ सौ ग्राम मोटा वाला बेसन पधरा कर उसे घी के साथ अच्छे से मिला ले और बेसन का कच्चापन दूर हो जाए तब तक हम उसे करीबन आठ से दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर भूनेंगे। अगर आपके पास मोटा वाला बेसन ना हो तो आप रेगुलर बेसन पौना कप और बारीक वाली सूजी यानी कि रवा पाव कप, इस तरह से टोटल एक कप का मेज़रमेंट लेकर भी ये सामग्री सिद्ध कर सकते हैं। दस मिनट के बाद अब बेसन अच्छे से भून गया है। गैस बंद करके उसमें आधा कप क्रम्बल किया हुआ दूध का फीका मावा यानी कि खोवा पधराएंगे। बेसन अभी गर्म है इसलिए मावा एक से दो मिनट में उसे अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। अभी हमें गैस बंद रखना है। मावा मेल्ट हो जाए उसके बाद ही हमें गैस फिर से ऑन करना है। इसलिए ये लड्डू बनाने की कुकिंग प्रोसेस टोटल पंद्रह मिनट की है। अब मावा अच्छे से मेल्ट हो गया है। मावा को भुनने के लिए फिर से हम लो फ्लेम पर उसे पाँच मिनट तक चलाते रहेंगे। आप इस मिश्रण में अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट यानी कि सूखा मेवा भी पधरा सकते हैं, लेकिन अभी हम सूखा मेवा का उपयोग किए बिना ही ये सामग्री सिद्ध कर रहे हैं। पाँच मिनट के बाद अब गैस बंद करेंगे और ये मिश्रण को एक पात्र में पधरा कर उसे दस से पंद्रह मिनट तक रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे। मिश्रण गुनगुना गर्म रहे उसके बाद ही हमें उसमें इलायची पाउडर, जायफल पाउडर और बूरा यानी कि पाउडर शुगर पधरानी है। मैंने पाव चम्मच इलायची पाउडर और थ्री फोर्थ कप बूरा पधराया है। बूरा को हम हिंदी में तगार भी कहते हैं। अगर आपके पास बूरा ना हो तो आप जो रेगुलर चीनी होती है उसे मिक्सी में पीस कर भी पधरा सकते हैं, लेकिन बूरा पधराने से लड्डू का टेक्सचर अधिक दानेदार आता है। बूरा और इलायची पाउडर को भुने हुए बेसन और मावा के साथ अच्छे से मिलाकर हल्के हाथों से प्रेस करके पाँच मिनट तक रहने देंगे, ताकि बूरा में जो मॉइस्चर होगा वो सेपरेट होने के कारण हम लड्डू अच्छे से बांध पाएंगे। अभी हमने जो मेज़रमेंट लिया है उसमें से मीडियम साइज़ के हम आठ से दस लड्डू सिद्ध कर सकते हैं।
आप ये सामग्री नित्य में या किसी भी उत्सव पर श्री ठाकुर जी को भोग धर सकते हैं। इसके अलावा भी और भी कई सारी सामग्री मैंने चैनल पर पोस्ट की है, आप वीडियो सेक्शन में जाकर उसे देख सकते हैं। इस तरह से मीडियम साइज़ के लड्डू बांधकर हम उसे एक प्लेट में रखते जाएंगे। ये लड्डू में हमने मावा का उपयोग किया है, इसलिए 5 से 7 दिन तक इसे रूम टेम्परेचर पर स्टोर कर सकते हैं। लेकिन प्रभु को हमेशा ताज़ी सामग्री भोग धरने का ही आग्रह रखें। तो आप भी ये सामग्री घर पर अवश्य सिद्ध करें। वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल पर पहली बार आए हो तो उसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।